भारत चोडो यात्रा ने जब वायवे करनाटक का रुख किया तो कंग्रस नेता राहूल गांदी स्थानिय रेशिम कीट पालकों को मिलने गए उन्होंने ये भी जानने की चेश्टा की कि नरेंद्र मोधी सरकार की नीदिया उनके जीवन को दूभर कैसे कर रही है करनाटक रेशिम उत्पादन में अव्वल राज्य है यहां ये परंपरा 500 साल पुरानी है इस भेट के बाद भारत टॉकिस के टीम कुछ रेशिम कीट पालकों को मिलने मदकरी नायकन अकोटे गाउं पहुँची चालीस वर्षिय कुमार जिनका यह खेत है हमें बताते हैं कि उन्होंने रेशिम की पालन को क्यों शुरू किया आस्मा में छाय काले बादल एक तरह से कुमार की निराशा को प्रतिबिम्बित करते हैं इस साल गर्मी ऐसी पड़ी कि कोशों की संख्या कम हो गई बिन मौसम बरसात ने जो कोशे बच्चे थे उन्हें भी खराब कर दिया मुंचे यहला बेर-बेर एक कुरुषय नमाटती दुए आनना उद्देशे नागी तप अंतर भूम इगे अन्य रेशिम कीट पालकों केही तरह कुमार भी निसर केस मार से जूजने के लिए तयार है हत्पल तो वो इस बात से हैं कि मोधी सरकार किसानों के खिलाफ नितनाई नीतियां बनाती है भी जैपी सरकारा वो टोटली एलपका अंध रही तविरोवधी सरकारा तू पर अज़्य तरीव कोड़ जीयेश्टी कटे तवरबकाकटते इन आओध पर त्थियूंद्र लुकुड कोड़ अंट अंग्रेस सरकार दालिधा बालास्ट रहीतर देन रहीतर अनु कोड़ ए यहां मौजूद महिला रेशिम की पालत भी इससे सहमत हैं इसके बाद लाजमी था कि भारत टॉकिस की टीम बुनकरों से मिलकर उनकी हालत जाने इसके लिए 65 किलोमीटर सफर कर हम पहुंचे मौलकाल मूरू पंद्रवी शताब्दी की विजयनगर सामराज्य के समय से ही यहां रेशिम बुनने की परंपरा रही है एक हतकरगा मजदूर को एक मौलकाल मूरू साडी बनाने में डिजाइन के हिसाब से 8 से 10 दिन लगते हैं साडी में इस्तमाल किये गए रंग उनकी शोभा बढ़ाते हैं और उसको अलग पहचान देते हैं लेकिन अफसोज कि यह 500 साल पुरानी परंपरा लगबग लुप्त होने की कगार पर है दो दशक पहले रेशिम की कीमत साड़े 300 रुपए प्रती किलो थी 2018 तक यह दस गुना बढ़कर साड़े 3,000 रुपए हो गई अब यह 5,800 रुपए है हाल में आये कोरोना महमारी के बाद रेशिम व्यवसाई अभी उभरी रहा था कि नरिंद्र मोधी सरकार ने रेशिम पर 5 फीसदी GST लगा दी इस थपेड से जूज रहे रेशिम व्यवसाई को मोधी सरकार ने 12 फीसदी GST का ए अब यहां इस व्याथा से यहां का कोई भी बुनकर अच्छूता नहीं है आलम यह है कि अब कई बुनकर हथकरगा छोड़कर पावर लूम चलाने लगे हैं अपना व्यवसाय जारी रखने के लिए वो रेशिम की जगह पॉलियस्टर और अस्नी जरी की जगह प्लास्टिक जरी का इस्तमाल करने को हथपल है पावर लूम पर बनने वाली साडियों की कम कीमत की वजह से वो भले ही जादा बिक्ती हो लेकिन बुनकरों को ये बात कचोटती है कि उनकी पुरानी परंपरा तूट रही है नफरत से भारत के टूटते ताने बाने को एक बार फिर सहजने वाले भारत जोड़ो यात्रा ने इस क्षेत्र के बुनकरों और रेशम की पालकों में उम्मी जगाई है अब उन्हें विश्वास है कि मुलकाल मुरू की परंपरा आगे भी चलेगी